नमस्कार दोस्तों, जब कभी डॉक्टर, इंजीनियर, आईटी प्रोफेशन वाले जैसे नाम आते हैं तो हमारे आंखों में एक चमक आ जाती है, एक रौनक सी आ जाती है। लेकिन एक नाम है जिसका नाम लेते ही मुझे और आप में एक ही छवि दिखेगी, वो है तानाशाही की। ये जो बंदे हैं ये आपको फुटपाथ पे जो है वह पैसा उगाही करते हुए नजर आ जाएंगे और ये जो बंदा है ये रिश्वत लेता हुआ अक्सर दिख जाता है। जी हाँ, कोई और नहीं, पुलिस। तो ये जो पुलिस है, ये आज की जो आधुनिक पुलिस है, जिस तरफ पैसा रहेगा, जिस तरफ पावर रहेगा, वहाँ ये दिखेगी। इसलिए ये जो पुलिस है निष्पक्ष नहीं है। आज की डेट में अगर आप देखते हैं artificial intelligence, data analysis जैसी चीज़ें आ गई हैं, पुलिस इससे अनभिज्ञ है, इसलिए हम कहते हैं उसमें skill नहीं है। हम जब कभी रिपोर्ट लिखाने जाते हैं तो वहाँ जो है रिपोर्ट की रिसिप्ट मिलेगी नहीं मिलेगी, ये पुलिस वाले जो हैं अपनी मर्जी से ही रिपोर्ट लिख देते हैं और इनकी भाषा में ही एफआईआर दर्ज होता है। तो ये जो पुलिस है पारदर्शी नहीं है, हमारे प्रति उत्तरदायी नहीं है। अगर आप गलती से ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह बजे के बाद गलती से सड़क पर पकड़ा गए तो आपको जो है घर छोड़ देना चाहिए, ऐसी कुछ अच्छी चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन आपको जो है ये उठा के ले जा लेंगे डग्गे में, अपने डग्गे के ऊपर बैठा कर ये आपको पुलिस स्टेशन की छत में ज़रूर बैठा देंगे। तो गैर कानूनी अरेस्ट जैसी जो चीज़ें आप देखते हैं। और जनता से से और ज़्यादा जब हमारे जैसे नागरिकों से जब पूछा जाता है, मुझे से पर्टिकुलर अगर पूछा जाए तो मैं भी कहूँगा कि हाँ जी हाँ, दुश्मनों जैसा रवैया है, सेंसिटिव नहीं है, आंखों में खून उतर आता है इनके, आप इनसे आंखों में आंख नहीं मिला सकते। आंखों से आंख मिला ली तो आप समझ लीजिए कि आपने और हमने गुनाह कर दिया। तो हमारे जो जनता का पक्ष है, जनता की समस्याएं वो कुछ इस प्रकार है। पुलिस डिपार्टमेंट, पुलिस वालों से पूछा गया कि भैया आप ऐसा क्यों करते हो, तो उन्होंने बताया हमारी इंटरनल समस्याएं हैं, हमारी आंतरिक समस्याएं हैं कुछ, तो वो आंतरिक समस्याएं ये हैं। जनता की समस्या हमने देख ली। बोर्ड के उस तरफ मैंने लिखा हुआ कुछ सुधारात्मक कार्य क्या कुछ किए जा सकते हैं। आइए देखें, जो पुलिस वाले से पूछा गया कि भैया बताइए, Singham जैसी इतनी अच्छी फिल्म रिलीज़ किए, काहे के लिए किए? तो उन्होंने बताया कि भैया Singham तो ठीक है, अपनी जगह है, लेकिन आप वास्तविकता में आइए। राजनेता का दबाव रहता है बहुत ज़्यादा। एक तरफ राजनेता है, एक तरफ जो है राजनेता बोल रहा है ट्रांसफ़र कर दूंगा, एक तरफ राजनेता बोल रहा है घर में आके काम करवाऊंगा बेटा तुमसे, दूसरी तरफ आप ये देखिए जनता है, ह्यूमन राइट्स कमीशन वाले हैं और प्रेस। तो इन दोनों के बीच में जो है वो पुलिस वाला कहीं जो है वह छिप जा रहा है, बहुत ज़्यादा प्रेशर का अनुभव कर रहा है पुलिस वाला। एक तरफ ट्रांसफ़र का डर है और एक तरफ जो है वह ह्यूमन राइट कमीशन वालों का दबाव है, तो इसीलिए जो है वो कुछ काम नहीं हो पा रहा है। अब आप ये देखिए कि हमें जो है पुलिस वाले और आगे बोलते हैं कि हमको सिविल का भी काम करना है, सुरक्षा का भी काम करना है, सशस्त्र बल वाला भी काम करना है, क्राइम रिपोर्टिंग भी करना है, मतलब दुनिया भर का सारा काम छोड़कर आप हमें से काम करवा रहे हो। तो सारा कुछ काम देखिए, इतने सारे काम जो है इन करने पड़ते हैं, तो आवश्यकता से ज़्यादा काम करना पड़ता है। हम और आप छः घंटा, सात घंटा, आठ घंटा, दस घंटा काम करते हैं, लेकिन जो पुलिस वाला है कई बार त्योहारों में इन्हें काम करना पड़ जाता है। तो ये अक्सर है, हमें आपको देखने को मिलता है, त्यौहार में काम करते हुए पुलिस वाले दिखेंगे, दो दो तीन तीन दिन तक बिना सोए ये काम करते हैं। कार्य के घंटे अनलिमिटेड हैं इनके, ये तो बात है ही। आप एक और बात देखें कि इस चीज़ को कि हमारे देश में कितनी संख्या बल है कि आवश्यकता से ज़्यादा काम क्यों करना पड़ रहा है, क्योंकि एक सौ इक्यानवे, एक लाख पर एक सौ इक्यानवे पुलिस वाले हैं। एक लाख जनता पर एक सौ इक्यानवे अगर पुलिस वाला रहेगा तो आवश्यकता से ज़्यादा काम भी करना पड़ेगा उसे, और कार्य के घंटे भी बहुत ज़्यादा करने पड़ेंगे। और कार्य के घंटे ऐसे नहीं कि आप सो जाएं, सोता हुआ पुलिस वाला दिख गया तो हम और आप, यानी कि मैं, मेरे जैसे आदमी जो है वह व्हाट्सएप में वायरल कर देंगे वीडियो। बेहद संवेदनात्मक इशू है ये, समझने की ज़रूरत है इसे। तो आइए देखें कि एक सौ इक्यावन और वन लाख, एक सौ इक्यावन पर एक लाख जैसे जो है इनकी कम है संख्या, मतलब काफ़ी कम है संख्या। जो स्टैंडर्ड होनी चाहिए कितनी, 191 पर एक लाख, ये स्टैंडर्ड होना चाहिए। या फिर कई बार यूएन जो है वो बोलता है लगभग 222 रखिए आप एक लाख पर, तो जो यूनाइटेड नेशन है उनके अनुसार है ये नॉर्मल होना चाहिए इतना। तो ये कुछ है बातें। साथ ही पुलिस वाले ने अपनी समस्या तो बताई, जब हमने ऊपर वाले जो उनसे थे ऊपर के ऑफिसर, उनसे जब पूछा तो ऑब्वियसली उन्होंने बताया कि भैया फाइनेंसिंग की कमी है, स्टेट गवर्नमेंट जो है वह तीन प्रतिशत से कम खर्च करती है, पुलिस की जो कम्युनिटी सेवा है वो नहीं मिलती है, हमें आवास नहीं मिलता, दवाई नहीं मिलती है, स्कूली शिक्षा बच्चों को नहीं मिलती है। तो आप अब हमें ये बताओ कि जब इतनी सुविधाएं नहीं है, पैसा भी कम खर्च कर रहे हैं, तो रिश्वत क्यों ना ले? रिश्वत जैसी चीज़ें क्यों नहीं आएगी, क्यों नहीं करेगा वो उगाही, और क्यों वो पक्ष में रहेगा किसी के, सॉरी, क्यों नहीं निष्पक्षता जैसी चीज़ें कैसे आएंगी, कैसे होगा पारदर्शी रवैया? सो, वापस आइए कि इंटेलिजेंस की शेयरिंग जो है नहीं होती है। होता क्या था कि 1860 सॉरी 1960 का जब टाइम था तो उस समय जो है होता इस प्रकार का था कि 1960 के टाइम में होता ये था कि इन, जो इंटेलिजेंस है, जो डीजीपी हैं, टॉप रैंक के जो डीजीपी हुआ करते थे, जैसे आईबी का डीजीपी हो गया, पुलिस का डीजीपी हो गया, तो यही जो इन्फॉर्मेशन शेयर किया करते थे। अब आप ये देखिए कि ये आपका शेयर करेगा, ये इधर शेयर करेगा डीजीपी, उसके बाद फिर आप जो है वो पुलिस डिपार्टमेंट में खबर फैलेगी, कितना टाइम लग जाता था। तो इसीलिए जो इंटेलिजेंस की शेयरिंग नहीं होती है, ये भी एक समस्या है, अभी भी नहीं होती है, not only 1960 का टाइम है। तो इसलिए हमने सोचा कि क्यों ना कुछ सुधार किया जाए। बहुत सारी कमेटी बैठी, Ribeiro committee, national police commission, Malimath committee, Padmanabhaiah committee जैसी कमेटी बैठी, उन्होंने सुधारात्मक उपाय दिए। एक बात और कि मैंने यहाँ पर जिक्र किया कि टॉप वर्ग या फिर एक पुलिस वाला, ये मैं अपनी मर्जी से बता रहा हूँ, लेकिन जो समस्याएं हैं वो पॉइंट में आपकी यही समस्याएं हैं।
सही है। तो जब भी आंसर राइटिंग या फिर जब भी कुछ भी आता है तो ये पॉइंट्स में आपको इतनी समस्याएँ रखनी पड़ेगी। एक और जो समस्या बच गई थी ट्रांसफ़र का डर, ये भी आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। सो, ये कुछ है, ये समस्याएँ हैं पुलिस की। कमेटी बैठी सुधारात्मक उपाय की है लाइन बाय लाइन। ये देखिए कि जनता के प्रति जो है बेकार रवैया, इसलिए हमें नैतिकता की शिक्षा देनी चाहिए, नैतिकता जैसी क्लासेस लगानी चाहिए, नैतिकता जैसे जो है वह प्रोग्राम आयोजित किए जाने चाहिए। साथ ही क्योंकि आपको ट्रांसफ़र का डर रहता है, इसलिए हमने बोला पुलिस प्राधिकरण जैसा चीज़ बनाइए जो ट्रांसफ़र जैसी चीज़ों को रेगुलेट करेगा, पुलिस को कंट्रोल करेगा। पुलिस की जो है सैलरी जैसी कुछ चीज़ें बढ़ानी है तो शायद तो यह पुलिस प्राधिकरण जैसी जो है वो चीज़ ऑर्गेनाइज करेगी। तो इस प्रकार अगर पुलिस प्राधिकरण रहेगा तो राजनेता का दबाव जो है ये कम हो जाएगा। तो इससे कम कर दिया आपने, यहाँ से हटा दिया, और आपने क्या कर दिया, यहाँ से ट्रांसफ़र जैसा डर हटा दिया। अभी आप ये देखिए कि ट्रांसफ़र 191 पर लाख पर भर्ती, यानी कि जो हमारी ये जो भर्ती थी और ये जो काम आवश्यकता से ज़्यादा काम करना पड़ रहा था इन्हें, तो आपने जो है इस चीज़ को भी हटा दिया। 191 पर एक लाख की भर्ती जैसी जो चीज़ें कर दी। या फिर आप यूएन के हिसाब से चलें तो लगभग 222 पर एक लाख, एक लाख पर जो है आपने ये करना है। और बताइए क्या कर सकते हैं? तो आवश्यकता से ज़्यादा काम करना पड़ रहा था भैया, सिविल और सुरक्षा और सशस्त्र बल और क्राइम एक साथ जैसे काम करने पड़ रहे थे, इसलिए हमने स्पेशल सेल बना देना है। स्पेशल सेल बना दीजिए, अल्पसंख्यक के लिए अलग पुलिस रहेगी, कमजोर वर्ग के लिए अलग पुलिस रहेगी, सिविल के लिए अलग पुलिस रहेगी, सशस्त्र बल के लिए अलग पुलिस रहेगी। सारे जो है पुलिस बल उनका काम अलग अलग कर दीजिए, अलग अलग डिवाइड कर दीजिए, अपने आप ही काम कम हो जाएगा, पुलिस का भार कम हो जाएगा। ये काम कर दीजिए। साथ ही एक पुलिस कल्याण विभाग लगाइए कम्युनिटी सेवा सेवा के लिए, आपने ये बना देना है। आवास की सुविधा देखेगा, शिक्षा की सुविधा देखेगा। और ये जो पुलिस कल्याण विभाग है, ये अदर कुछ भी जो है समस्याएँ होती है अगर पुलिस वालों को, तो पुलिस की समस्या के समाधान के लिए एनी अदर कोई सी भी समस्या हो उसके लिए जो है ये पुलिस कल्याण विभाग हमेशा तत्पर रहेगा। एक विभाग ये बना देना है, पुलिस कल्याण, स्पेशल सेल, पुलिस की भर्ती, प्राधिकरण। अब आप ये देखिए आधुनिक जो पुलिस वाला जो हमारा ठेठ है, हरियाणा, मुंबई, कहीं का भी ले लीजिए, ठेठ वाला डंडा लेके चला रहता है। अब उसको आप कंपेयर कीजिए किससे, यहाँ से आज का जो है साइबर हमला हो रहा है, ड्रोन हमला हो रहा है, एआई artificial intelligence जैसी चीज़ आ गई है, वो हमला हो रहा है। यूएसए का जो आदमी है वो यहाँ रहकर अपराध कर सकता है, यूएसए में बैठा हुआ, जापान में बैठा हुआ आदमी यहाँ रहकर, सॉरी जापान से यहाँ पास जो है वह हमला कर सकता है, ड्रोन हमला किया जा सकता है, ऐसे ऐसे हमले हो रहे हैं। तो उसके सामने अगर जो है लाठी वाला पुलिस वाला रहेगा तो बेहद जो है वो घातक सिद्ध हो सकता है पुलिस वाले के लिए, जनता के लिए। सो, आगे देखें 2005 से 15 का जो अगर आप देखें तो 25 परसेंट क्राइम बढ़ चुका है। नेशनल क्राइम क्राइम ब्यूरो का ये डाटा है, सही है।
ये बात हो गई है। तो अब आप देखें कि क्राइम खुद तो बदला ही है, उसका पैटर्न बदला है। आज की डेट में क्राइम का मैटर बदला है, सारा क्राइम ही बदल गया है। इसीलिए ज़रूरत है हमें कल्याण विभाग की, स्पेशल सेल की, भर्ती की, प्राधिकरण की, जो ट्रांसफ़र जैसी चीज़ें और प्रेशर को रोके, नैतिकता की, जो उत्तरदायी हो किसके लिए, जनता के लिए। जनता पहुँचे तो बोले कि आइए मैं आपका स्वागत करता हूँ, मैं आपके लिए क्या कुछ कर सकता हूँ। ये नहीं कि आंखों में खून उतर आए, हमें जो है डर लगने लगे, हमारी जो है गिग्गी बन जाए, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। तो ऐसा कुछ काम करने के लिए बोला है कि होना चाहिए, क्योंकि क्राइम का भी मैटर और पैटर्न बदल चुका है, इसीलिए तो इसीलिए मॉडर्नाइजेशन जैसी कुछ चीज़ें करनी चाहिए। हमारे गवर्नमेंट ने भी क्या modernization of police umbrella योजना लेके आई। इस अम्ब्रेला योजना में पैसा खर्च किया, काफ़ी कुछ पैसा खर्च होता है। 2017-18 में था, इसे और बढ़ाया, 2019-20 में रखा। अम्ब्रेला योजना है, मतलब इस एक योजना के अंतर्गत बहुत सारी जो है काम किए जाएंगे भैया, तो बहुत सारे काम किए जाएंगे। तो क्या किया जाएगा, वायरलेस अपग्रेड करवा देते हैं, बोलते हैं कि रुकिए आप जो है अपना टुनटुना बजाते हैं ना, जो छोटा वाला, मुझे पता नहीं उसको कैसे सुनते हैं, मुझे भी आज तक समझ में नहीं आया है वो आवाज़ क्या आती है उसमें, I don't know, मतलब तो इसीलिए बोल रहे हैं वायरलेस जैसा अपग्रेड करवाएंगे। नेशनल सैटेलाइट नेटवर्क करवाएंगे, सैटेलाइट से जोड़ देंगे सारे को, रियल टाइम जो है आप डाटा शेयरिंग कीजिए। ऐसा नहीं कि पहले जो होता था डीजीपी इधर का डीजीपी इधर के डीजीपी को दे रहा है, कितना लंबा प्रोसेस हुआ करता था, उसको हटा के बोलेंगे नेशनल सैटेलाइट नेटवर्क, तुरंत डाटा करवाएंगे, रियल टाइम पे होगा ये। उधर से निकला है कोई क्राइम करके, अपना फटफटिया भगा रहा है और उसी समय इसको हम पकड़ लेंगे, ऐसा कुछ नेशनल सैटेलाइट का था। ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट रखेंगे जम्मू कश्मीर वामपंथी उग्रवाद के लिए और नेशनल सॉरी नॉर्थ ईस्ट के लिए अलग अलग जो है वो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट रखा जाएगा। अगर ना भी दिख रहा हो तो मैं आप लोग को बता दूं कि ये जम्मू कश्मीर के लिए, वामपंथी उग्रवाद के लिए और क्या है नॉर्थ ईस्ट के लिए। तो ये जो है ना अलग से सेल बनाएंगे ऑब्वियसली। एक ने हमें, एक तो हमें देना है नैतिकता की ट्रेनिंग, साथ ही हम लोगों ने क्या किया ये अलग अलग दे दिया, सही है। जब आप इतना कुछ कर लेंगे, किसे वायरलेस नेशनल जो है नेटवर्क सैटेलाइट का बनाना है, तो ये जो है अपग्रेडेशन कर लिया, तो साथ ही आपको थाने को जोड़ देना है, सारे थाने एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे तो आप जो है आसानी से क्या कर पाएंगे, रियल टाइम शेयरिंग कर पाएंगे, किसका नेटवर्क से जो है तुरंत बता पाएंगे। अभी आप देखिए इंटेलिजेंस की रियल टाइम शेयरिंग ये बात हो चुकी है, और तो और सारे जो क्राइम है ना, जितने भी क्रिमिनल्स हैं उनका सारों का एक एक डाटा रहेगा पूरा कंप्यूटरीकृत ढांचा में, और ये जो है सारों का डाटा जो है वो किस में रहेगा, थाने में रहेगा। तो उसे हम बोल रहे हैं कि नेशनल क्राइम डाटाबेस बनाएंगे और ये जो डाटाबेस है ये काम करेगा। तो इस प्रकार का modernization of police umbrella scheme जैसी कुछ चीज़ें चालू की गई थी।
की गई हैं और पच्चीस हज़ार करोड़ लगभग इसके लिए बोला है कि हम दे रहे हैं भैया, तो ये मॉडर्नाइजेशन करवाएंगे। बेहद शानदार, क्योंकि बदल चुका है क्या क्राइम का पैटर्न, साइबर हमला जैसी जो चीज़ें हो रही हैं वो कुछ। सो, एक बात यहाँ पास बात हुई थी कि हमने जो है वो ट्रांसफ़र को रोकने के लिए पुलिस प्राधिकरण है, एक बात है ये। और एक और चीज़ है, ये पीछे लिखा हुआ है कि आइए देखें कि पुलिस जो है हमारी प्यारी जो पुलिस है, Singham पुलिस है, जो Singham पुलिस है वो आ, स्टेट में कौन सा विषय है, आखिर ये पुलिस जो है वह कब बनी और क्या कुछ जो है इसके लिए किया गया। तो ये जो है कब बनती है, तो आइए देखें। 1861 आईपीसी के एक्ट के तहत नियंत्रित होती है ये, और संविधान में आर्टिकल 246 के तहत पुलिस स्टेट का विषय है। ये है देखा, आर्टिकल 246 के अंतर्गत रखा गया है कि पुलिस स्टेट का विषय है। पुलिस के लिए गाइडलाइंस और रूल्स जो है वह स्टेट ही डिसाइड करता है। और एक्ट किसके तहत नियंत्रित होती है, एक सौ अठारह सौ इकसठ का जो आईपीसी का एक्ट है उसके तहत नियंत्रित होती है। तो आप देखें आईपीसी का जो एक्ट है अठारह सौ इकसठ, होता क्या है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आती है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अठारह सौ इकसठ का एक्ट बनाया जाता है जिसमें पुलिस का प्रावधान किया गया। और ये जो पुलिस है ये आज भी इसी ब्रिटिश कालीन एक्ट से संचालित होती है। तो ये जो ठेठ रवैया है पुराना वाला, ये आज भी वही है। तो इसीलिए बोला जाता है कि इस एक्ट को बदलें, अगर आपको सुधार करना है तो इस एक्ट को बदलें, ऐसा बोला जाता है। बहरहाल आइए देखें सुधारात्मक उपाय किए गए। तो संविधान में पुलिस और कमीशन जो बैठे थे फॉर सुधार, सुधारात्मक उपाय के लिए जो कमीशन बैठे थे वो कौन कौन से थे। तो सबसे पहले कमीशन नेशनल पुलिस कमीशन 1970 में बैठा, बोला आपने बहुत सारी अनुशंसाएं दी। अनुशंसाएं क्या है, वो यही सब है अनुशंसाएं जो हमने बात की है। रुबेरो कमीशन बैठा अंठानवे में, पद्मनाभैया कमीशन बैठा 2002 में, मलीमाथ कमीशन बैठा 2002 में। तो पद्मनाभ हो चाहे मलीमाथ हो चाहे रुबेरो हो, सभी ने अपनी अनुशंसाएं दी, इसी प्रकार की थी। 2005 में सोली जी बैठते हैं अपना खुद का ये बनाते हैं मॉडल पुलिस एक्ट, ये लेके आते हैं और इन्होंने कहा था अठारह सौ इकसठ के एक्ट को बदल दिया जाए। तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी। कौन सा था ये, तो ये था मॉडल पुलिस एक्ट, इसने कहा अठारह सौ इकसठ को बदला। 2006 का टाइम आता है, सुप्रीम कोर्ट गाइडलाइन जारी करता है कि जो है आप ये सब जो है हटाएं। और एक बात और, 2006 में जो पुलिस जब ये आ जाते हैं, आ, हमारा आ, जो आ, सुप्रीम कोर्ट है वो, अभी आप ये देखिए कि सबसे जो शुरुआत में हमारी बात हुई थी ना, नेशनल पुलिस कमीशन, ये जो नेशनल पुलिस कमीशन है, कमीशन है एनपीसी, 77 की बात है ये, ये बोल के गया था कि डीजीपी का जो कार्यकाल है वो दो ईयर का करवा दीजिए, परमानेंट दो ईयर का। अभी क्या होता है कि डीजीपी हो गया, इसे जो है स्टेट गवर्नमेंट अपने हिसाब से चेंज कर देती है, यानी ट्रांसफर कर देती है स्टेट गवर्नमेंट इसका। सो, इसलिए बोलते हैं कि डीजीपी का कार्यकाल जो है इसने किसने बोला था, एनपीसी ने, कि डीजीपी का कार्यकाल दो ईयर का करा देना चाहिए। और इसने ये बोला था कि पॉलिटिकल जो है इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। तो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए <coughs> इस बात को भी किसने बोला था, एनपीसी ने बोला था। यहाँ कहने का मतलब ये है कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस जो है ना वो क्रिमिनल केस में नहीं होना चाहिए, क्रिमिनल केस के इन्वेस्टिगेशन में नहीं होना चाहिए। तो ये जो है जांच में जो है ये इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। बाकी तो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस रहेगा ही क्योंकि हमारा लोकतंत्र है, तो जांच में नहीं होना चाहिए। ये डिसाइड नहीं करेगा कोई नेता कि किसका जो है गिरफ्तारी हो, किसकी गिरफ्तारी ना हो। सही है। तो ये गिरफ्तारी जो है मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया, तो गिरफ्तारी जो है वो ना हो। ये ऐसी कुछ बातें किसकी किसने की थी, एनपीसी ने, नेशनल पुलिस कमीशन ऐसी कुछ बातों को करके जाते हैं। इसके बाद एक अंतिम जो पड़ाव था, हमने बात किया था कि सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइन जारी की। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है गाइडलाइन जारी की तो उसमें सुप्रीम कोर्ट कुछ बातों को बोलते हैं, जिसमें से एक बात है कि पुलिस जो है वो कंप्लेन एक अथॉरिटी बनाई जाए, पुलिस कंप्लेन अथॉरिटी बनाई जाए कि अगर हमारी कोई समस्या, मतलब जनता की, मेरी, आपकी अगर कोई समस्या है तो हम कंप्लेन कर सकें पुलिस के अगेंस्ट, पुलिस के अगेंस्ट। ये काम जो है किसने करवाया था, पुलिस कंप्लेन अथॉरिटी का सुप्रीम कोर्ट ने किया था। और इसने भी किया कि अपराध जैसा जो काम है उसको अलग रखना चाहिए, मतलब उसके लिए एक अलग सेल होना चाहिए, और साथ ही ये जो है कौन सा अल्पसंख्यक के लिए अलग सेल होना चाहिए, कमज़ोर वर्ग के लिए अलग सेल होना चाहिए। किसने, सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन ने। तो होता यह है कि कुछ जो है हमारे स्टेट ने किया भी, कुछ स्टेट ने नहीं किया, और काफ़ी कुछ काम होने बाकी हैं अभी इस जगह पर। तो ये कुछ बातें थी कुछ कमीशंस के साथ।
और भी कुछ अगर आगे आता है, कुछ सुधारात्मक उपाय आते हैं, मैं डेफिनेटली प्रस्तुत करूंगा आप लोगों के सामने। तो लगभग चीज़ें, सुप्रीम कोर्ट अपराध सेल, पुलिस कंप्लेन के लिए अथॉरिटी बनाई जाए, डीजीपी का कार्यकाल दो ईयर रखा जाए, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ना हो, एनपीसी नेशनल पुलिस कमीशन की, बाकी रूबरू मालूमात कमीशन के बारे में बात हो चुकी है। वर्तमान में क्राइम का रेशियो बढ़ा है, पच्चीस प्रतिशत बढ़ चुका है, मैटर बढ़ा है, साथ ही साथ पैटर्न बदला है, पैटर्न क्यों बढ़ा, साइबर हमला हो गया, ड्रोन हमला हो गया है। तो अगर आप इन्हें कुछ करते हैं और साथ ही modernization of police करते हैं तो आप डेफिनेटली पाएंगे कि हमारी जो पुलिस है वो एक दिन हमारी स्मार्ट पुलिस होगी, न सिर्फ दिखने में बल्कि एक्ट करने में स्मार्ट होगी, डिलीवर ऑफ सर्विसेज देने में स्मार्ट होगी ये पुलिस। तब जाके हम एक पुलिस की शानदार छवि ला पाएंगे और शानदार छवि के साथ ही जो है हमारा समाज भी सुधरेगा। So thank you very much, thanks.